नमस्कार, आप देख रहे हैं पूछता है Uttarakhand. मैं हूं आपके साथ तिलक चावला। आज बात होगी देवभूमि में उस सियासी दंगल की जो दंगल का आगाज कुमाऊं के दौरे पर आए देश के प्रधानमंत्री ने किया। हल्द्वानी पहुंचे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक के बाद एक वार किए। निशाने पर विपक्ष, खास तौर पर कांग्रेस। इसके साथ साथ इशारों इशारों में संकेत दे दिया कि धामी ही Uttarakhand में उनके चेहरे होंगे। धामी के काम की जमकर तारीफ की और बता दिया कि उनके लक्ष्य और मिशन में Uttarakhand प्राथमिकता में है। लेकिन सवाल ये कि क्या मोदी के चेहरे के सहारे एक बार फिर से जो बीजेपी ने नारा दिया है, अब की बार 60 पार, क्या 60 पार हो पाएंगे? क्या मोदी ही चेहरा होंगे? क्या वाकई में मोदी के चेहरे के आधार पर Uttarakhand कांग्रेस चित हो जाएगी? सवाल कई हैं और उन सवालों का जवाब भी तलाशेंगे। तमाम मेहमान हमारे साथ जुड़ेंगे, लेकिन पहले देश के प्रधानमंत्री क्या कुछ कह रहे हैं, हल्द्वानी के दौरे पर आए, कैसे उन्होंने वार किया विपक्ष पर, आइए जरा आपको पहले बयान सुनाते हैं और फिर सीधा रुख करेंगे अपने मेहमानों की तरफ।
मैं आपको एक और खुशखबरी आज देना चाहता हूं। हल्द्वानी वालों के लिए मैं नए साल की एक और सौगात लेकर आया हूं। हल्द्वानी शहर के ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, विकास के लिए हम लगभग 2000 करोड़ रुपए की योजना लेकर आ रहे हैं। अब हल्द्वानी में पानी, सीवरेज, सड़क, पार्किंग, स्ट्रीट लाइट, सभी जगह पर अभूतपूर्व सुधार होगा।
साथियों, इस दशक को Uttarakhand का दशक बनाने के लिए तेज गति से ऐसे ही विकास कार्यों पर अनेक काम करने की जरूरत पर हमने जोर दिया है। Uttarakhand का दशक है तो ऐसे ही नहीं कह रहा हूं, ये जब मैं कह रहा हूं तो उसकी बहुत सारी वजह है। Uttarakhand के लोगों का सामर्थ्य इस दशक को Uttarakhand का दशक बनाएगा, ये मेरा पक्का विश्वास है। मैं इस मिट्टी की ताकत को जानता हूं दोस्तों। Uttarakhand में बढ़ रहा आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर, चार धाम महापरियोजना, नए बन रहे रेल के सारे रूट्स इस दशक को Uttarakhand का दशक बनाएंगे। Uttarakhand में बन रहे नए हाइड्रो प्रोजेक्ट्स, Uttarakhand की बढ़ रही औद्योगिक क्षमता इस दशक को Uttarakhand का दशक बनाएगी। Uttarakhand में बढ़ रही प्राकृतिक खेती, नेचुरल फार्मिंग, यहां के हर्बल उत्पाद, कृषि क्षेत्र में भी यह दशक Uttarakhand का होने वाला है। Uttarakhand का दशक गौरवपूर्ण होने वाला है। आज की परियोजनाएं इन सब से जुड़ी हुई है। मैं Uttarakhand के लोगों को आज हल्द्वानी की इस धरती से बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, हम तो जानते हैं, हिमालय की ताकत को जानते हैं, हम ये भी जानते हैं कि Uttarakhand से कितनी ही नदियां निकलती है।
तो देश के प्रधानमंत्री ने सीधे तौर पर अपनी उपलब्धियों का बखान किया और बताया कि देवभूमि में आखिरकार डबल इंजन की सरकार की जरूरत क्यों महसूस हो रही है।
दावे और वादों के बीच में संकेत दिया कि हल्द्वानी की समस्याओं का समाधान जल्द ही हो जाएगा। मगर सवाल ये कि 4.5 साल में डबल इंजन की सरकार ने हल्द्वानी का कितना विकास किया। हल्द्वानी के परिप्रेक्ष्य में अगर कहानी को देखें और समझें तो सियासी गणित इसलिए भी दिलचस्प हो जाता है कि यही हल्द्वानी की सीट कल तक कांग्रेस का गढ़ थी। हल्द्वानी का जिक्र इसलिए भी जरूरी है क्योंकि कल तक डॉक्टर इंदिरा हृदयेश यहां पर चेहरा हुआ करती थी, अब वो हमारे बीच में नहीं है। ऐसे में हल्द्वानी में क्या वाकई खासतौर पर हल्द्वानी के इर्द गिर्द की जो सीटें हैं, जो उधम सिंह नगर का जिक्र भी किया जाए, तो क्या देश के प्रधानमंत्री की इस रैली से कुछ प्रभाव पड़ेगा? सीधा रुख कर रहे हैं अपने मेहमानों की तरफ। आपको बता दें आज हमारे साथ जो मेहमान जुड़ रहे हैं उनसे आपका तारुफ करवा देते हैं। हमारे साथ इस वक्त बीजेपी का पक्ष रखने के लिए सुशील त्यागी जुड़ चुके हैं, जो कि बीजेपी के प्रवक्ता हैं। साथ ही साथ अमरजीत सिंह हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जो कि कांग्रेस के चेहरे हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। कुछ ही देर में हमारे साथ आम आदमी पार्टी के नेता भी इस कार्यक्रम को ज्वाइन करेंगे, लेकिन सबसे पहले अमरजीत जी, इस चर्चा की शुरुआत आपसे करना चाहूंगा। मोदी जी गरजे, खूब गरजे, हल्द्वानी में गरजे, आप तो देहरादून में हैं, गूंज सुनाई दी क्या आपको?
तिलक भाई देखिए, प्रधानमंत्री मोदी का स्वभाव है ये गरजना, ऊंचा ऊंचा बोलना और हर बार आकर के जुमले कस के जाना।
हम्म
और इनसे पूछिए काम क्या हुआ तो केवल शिलान्यास की बात करते हैं, या कोई कार्य बता के नहीं जाएंगे कि हमने क्या किया।
हम्म
आज Uttarakhand पूरी तरह से इनके जुमलों से त्रस्त हो चुका है।
हम्म
ये आज रैली में विपक्षियों को ऊपर आरोप लगा रहे थे कि विपक्षी जो है अफवाह फैलाते हैं, और जबकि हकीकत ये है सबसे बड़े कोई अफवाह फैलाने वाला व्यक्ति है तो मुझे कहते हुए बड़ी शर्म आती है कि वो हमारा प्रधानमंत्री है। वो Uttarakhand हो या पूरे देश की बात करो, उन्होंने केवल और केवल अफवाहें फैलाई हैं। और विपक्ष अगर सवाल उठा, मुझे बताइए कौन सी बात जुमला नहीं लगी?
कौन सी बात जुमला लगी आज? आप बता दीजिए ना, मैं पूछ लेता हूं, मैं सुशील जी से पूछ लूंगा कौन सी बात जुमला लगी आपको, बताइए ना आप।
लखवाड़ा परियोजना को नहीं, लखवाड़ा परियोजना की बात आज करते हैं तो आज इनको शिलान्यास याद आया है? उससे पहले, इससे पहले कहाँ थे?
हम्म हम्म
इससे पहले कहाँ करा उन्होंने? इससे पहले uttar pradesh में इनकी सरकार रही, Uttarakhand में इनकी सरकारें रही, केंद्र में सरकार रही।
अमरजीत जी, आप देखिए Uttarakhand को समझते हैं ना?
तो आप जाने के समय में 1976 की बात आज
नहीं अमरजीत जी, इससे पहले देखिए, इससे पहले जो है जनता सब जानती है, इससे पहले जो है हरीश रावत जी मुख्यमंत्री थे, चुनाव से एंड तक पहले एक के एक बाद एक के बाद एक, एक के बाद एक घोषणा कर रहे थे वो। उससे पहले खंडूरी जी आए, खंडूरी जी ने अंतिम वक्त में घोषणा पे घोषणा, घोषणा पर घोषणा, घोषणा पर घोषणा। तिवारी जी ने भी यही किया था। कोई घोषणा पूरी होती है क्या?
नहीं तो क्या मान ले, नहीं तो तिलक जी,
नहीं होती ना। जनता सब समझती है कि यह सिर्फ चुनावी घोषणाएं हैं।
क्या, नहीं तो हम मान लें, मैं आपकी बात इनकी हर बात जुमला है।
मैं इतना जानना चाह रहा हूं कि आपको कौन सी बात जुमला लगी।
मुझे बताइए कहाँ है रोजगार, आज किस रोजगार की बात करते हैं? ये मुद्रा ऋण की बात कर रहे थे, कितने लोगों को मुद्रा ऋण मिला?
लोगों को पकड़ पकड़ के रोजगार दे रहे हैं, आपको दिखाई नहीं देता।
पकड़ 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 के तो लाते हैं, वो भी पेड लोग लाते हैं, जो केवल मंचों से इनकी बात को कहा जाए, उनके डीएम अधिकारी जाकर पहले उसको पट्टी पढ़ा के आते हैं, जब हम मंचों पर लाएंगे उस।
ओके सुशील त्यागी जी,
हाँ जी,
सुशील त्यागी जी, सुना आपने अमरजीत जी बहुत नाराज हैं, वो कह रहे कब तक जुमले छोड़ोगे, मेरे को समझ में नहीं आ रहा, ये जुमले वाली पार्टी है।
जी जी। तिलक जी, क्या है कि कांग्रेस के पास कहने को कुछ है नहीं, और ये इनके राष्ट्रीय नेतृत्व से लेकर और धरातल के कार्यकर्ता ये विपक्ष पे केवल जुमले जुमले करके ये इससे आगे बढ़ना ही नहीं चाहते, ना इन पे कुछ कहने को है। आरोप लगाना बहुत का
तो सुनील त्यागी जी आपसे पूछता हूँ, मुझे बताइए आप, नहीं क्या 15 लाख आ गए?
अमर, आप अमरजीत जी, आपने अपनी बात, आपने अपनी बात, अमरजीत, आपने
मुझे बताइए क्या काला धन आ गया? नहीं, क्या काला धन आ गया? ये जुमले नहीं तो और क्या थे? क्या अच्छे दिन आ गए? गैस सिलेंडर आ गया, कहाँ पहुंच गया?
अमरजीत जी एक सेकंड,
जो अपनी बात रखी है
कहाँ है अच्छे दिन?
आप नाराज क्यों हो रहे हैं?
उसके बाद सुनिए
हम जुमले
आप अपना अकाउंट नंबर दे
जरा।
आपके प्रधानमंत्री
दीजिए ना उनको, 15 लाख आए नहीं आए वो डलवा देंगे, भाजपा ही है वो।
अरे भाई,
रुक जाइए एक सेकंड, उनको अपनी बात रखने दीजिए, फिर आपकी बात आएगी।
आप
बोलिए अपनी बात सुशील जी।
तिलक जी, मैं ये कहना चाहता हूं कि अमरजीत जी, नरेंद्र मोदी जी इस देश के प्रधानमंत्री हैं, ये अलग बात है कि वो भारतीय जनता पार्टी को बिलोंग करते हुए देश में सरकार है। आपने अमरजीत जी जो अभी कहा कि मुझे कहते हुए शर्म आ रही है, अफवाह फैलाते हैं, मुझे खेद है इस बात पर। ऐसा देश के प्रधानमंत्री कोई भी किसी भी दल का हो नहीं कहना चाहिए।
ना ना।
दूसरी बात, आपको दिखाई नहीं देगा Uttarakhand का विकास, अगर आपको दिखाई देता, अरे भैया आप बीच में मत बोलिए,
अच्छा, तो क्या मान ले, हमारे 15 दिन 15 लाख रुपए आ गए? क्या मान लें कि अच्छे दिन आ गए? क्या मान लें महंगाई दूर हो गई? तो
अमरजीत जी Uttarakhand पर आए।
आप बीच में मत बोलिए, आप
आपने कहा
अमरजीत जी प्लीज।
बीच में मत बोलिए। अगर आपको विकास दिखाई देता तो 1 लाख करोड़ रुपए के इस समय Uttarakhand में काम दिखाई नहीं देंगे।
देश में जनता विकास को ढूंढ रही है आज।
यहाँ 1 रुपए में लोगों को नल का कनेक्शन हम देते हैं, बिना ब्याज के ऋण देते हैं।
कितनों को दे दिया, जरा आंकड़े जारी कर दीजिए, बताइए कितनों को दे दिया आपने?
आपको Uttarakhand में मेडिकल स्वास्थ्य सुधरती सुविधाएं दिखाई नहीं देंगी, आपको दिखाई देंगे केवल आरोप और आरोप।
Uttarakhand देहरादून राजधानी में पानी की व्यवस्था सही नहीं है, आप मसूरी चले जाइए, पानी नहीं है। क्या बात करते हैं आप?
और अमरजीत जी, आपका जो हाल है ना, 2017 से भी खराब होने वाला है, ये ध्यान रख लेना।
आप चिंता ना करिए, चिंता ना करिए अपना।
आप सुनियोजित तरीके से और हमेशा केवल आरोप और भाग जाना, ये कांग्रेस की जो परंपरा है ना, आप इससे उबरना नहीं चाहते।
सुनील त्यागी जी, मेरे भाई सुनील त्यागी जी, बोरी बिस्तर बांध लीजिए, आपका समय पूरा हो चुका है। जनता, मैंने आपसे पहले भी कहा कि जनता त्रस्त हो चुकी है आपके जुमलों से।
आपको दिखाई नहीं देता Uttarakhand का विकास, आप Uttarakhand के भलाई में नहीं हो भाई। अगर आपको
तो क्या करें, मोदी जी के झूठ
एक सेकंड
इतना बड़ा विकास नहीं दिखाई देता हर क्षेत्र में
जुमलों को सच मान लें?
सुशील जी, सुशील जी, सुशील जी एक सेकंड।
किसान जी जी।
अमरजीत जी लड़ना नहीं है, चर्चा करेंगे, बहस क्यों कर रहे हैं, आराम से
नहीं नहीं, मैं बहस नहीं कर रहा। उन्होंने कहा कि हम अफवाह की नहीं, हमने
एक एक करके। अमरजीत जी मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि आप उस मंच पे जो भीड़ दिखाई दे रही थी कोरोना काल में, देखिए कितनी भीड़ इकट्ठा कर ली बीजेपी ने, इतनी भीड़ इकट्ठा की कि आप भयभीत दिखाई दे रहे हैं। कोरोना आता है जाता है, हर साल आता है, हर साल चला जाता है, चुनाव तो 5 साल में एक बार आते हैं, तो इतनी भीड़ इकट्ठा की जो बीजेपी ने, उसे देखकर पहली बात आप भयभीत लग रहे हैं।
अच्छा
दूसरा इसलिए भयभीत लग रहे हैं कि इसी मंच पर हरक सिंह रावत मंच पर बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं, कितना मुस्कुराता हुआ चेहरा हरक सिंह रावत का भी दिखाई दे रहा है। मुझे लग रहा है आपकी टेंशन की वजह एक ये भी है, क्या मैं सही हूं?
नहीं नहीं, इसमें हरक सिंह रावत विधायक हैं, मंत्री हैं, उनका तो मंच पे होना स्वाभाविक था। इससे हमारे माथे पे शिकन आ रही है या हमें कोई नाराजगी, हमें तो खुशी, अच्छी बात है भाई।
अच्छा,
विधायक मंत्री सभी को होना चाहिए था, और अभी कुछ और लोग जो नहीं थे उनको भी मंच पे होना चाहिए था।
आप भीड़ देखकर भयभीत हो रहे हैं।
मुझे लग रहा उनको मंच पे ना भीड़
देखिए कोरोना काल में कितनी भीड़ इकट्ठा कर ली इन्होंने। आप कर सकते हैं ऐसी भीड़?
ना, बहुत अच्छी बात है इसके ना हम नहीं कर सकते और आगे से करेंगे भी नहीं।
आप ऐसी भीड़ इकट्ठी कर सकते हैं क्या?
तिलक भाई, मैं आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूं, जो हालात देश के बन रहे हैं आने वाले समय में हम इतनी भीड़ कभी भी आयोजित नहीं करेंगे, हम किसी को आमंत्रित भी नहीं करेंगे इस स्तर तक।
आप इकट्ठी कर ही नहीं सकते, आयोजित क्या करेंगे?
हम करें, हमने 16 तारीख को साबित कर दिया हम कर सकते हैं, हम आगे से नहीं करेंगे। लेकिन जो देश ओमिक्रॉन जिस प्रकार से आ रहा है, ये प्रधानमंत्री केवल और केवल ये ना चुनाव जीवी हैं, प्रधानमंत्री हमारे चुनाव जीवी हैं, इनको भीड़ पसंद है, इनको भीड़ पसंद है, इनको भीड़ पसंद है।
चुनाव जीवी सुशील त्यागी जी,
और मैं आपको आश्वस्त करता हूं, यकीन मानिए, ये कोरोना का जो जिस प्रकार से आरोप लगा था Uttarakhand पर पहले कि Uttarakhand से दूसरी लहर जो फैली थी उसका जिम्मेदार Uttarakhand था, और आज भी यही साबित होगा, देख लीजिएगा कि प्रधानमंत्री की मोदी जी की रैली से ये कोरोना यहाँ फैलेगा, जिस प्रकार से लगातार खबरें आ रही हैं।
अच्छा भीड़ पसंद है, ओके। सुशील त्यागी जी,
जी
जरा इनको समझाइए कि कोरोना एक जीव है और उसे जीने का अधिकार है। आप समझा दीजिए सर इनको, मैं तो नहीं समझा पा रहा।
हाँ, वो मैं मंच पे बिल्कुल बिल्कुल।
एक सेकंड अमरजीत जी, इनको बता दीजिए कि कोरोना एक जीव है और उसे जीने का अधिकार है।
देखिए
हमारे यशस्वी पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी यही तो समझाते थे हमें कि कोरोना एक जीव है, उसे जीने का अधिकार है, और आज भी दिखाई दे रहा है शायद।
तिलक जी, रैली होना न होना ये भारत का जो निर्वाचन आयोग है ये उसका फैसला है। जिस दिन गाइडलाइन आएगी WHO की, हेल्थ मिनिस्ट्री की या इलेक्शन कमीशन की, उस दिन हम जो भी गाइडलाइन होगी उसी के आधार पर रैलियां करेंगे।
तो आज चुनाव आयोग ने रैली आयोजित की थी सर, ये रैली चुनाव आयोग ने आयोजित की है
अभी तक नहीं, हमने कहा भारतीय जनता पार्टी ने रैली की थी, लेकिन रैली पर रोक या करना ना करने की अभी कोई चुनाव आयोग ने ऐसे दिशा निर्देश जारी नहीं किए।
जी। अच्छा WHO से आप, अच्छा WHO
तो
दूसरी
से आप सुझाव लेंगे कि रैली करें या ना करें, फिर वो WHO बताएगा कि रैली करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए।
तिलक जी, ये
I am right?
अरे चुनाव प्रक्रिया में रैलियां करना या ना करना इसका अधिकार भारत का निर्वाचन आयोग देगा।
Okay.
रैलियों में भीड़ आने का मतलब यह है, नरेंद्र मोदी इतने लोकप्रिय नेता हैं कि उन्हें सुनने के लिए लोग आते हैं।
तिलक जी, तिलक मुझे सुन पा रहे हैं आप?
अच्छा, तो ये मोदी जी को देखने आई थी भीड़।
अब जिनके पास जिनकी बात सुन, मोदी जी
तिलक चावला जी,
सर मुझे सुन पा रहे हैं आप?
को सुनने आई थी, मोदी जी जो विकास की सौगात लेकर आए थे उसको देखने और सुनने के लिए ही वो जनता उनके दर्शन को आई थी।
कल को
अच्छा अच्छा,
अगर देश में कोरोना फैलेगा उसके जिम्मेदार क्या प्रधानमंत्री मोदी अपनी जिम्मेदारी लेंगे?
अब क्या है तिलक जी, कांग्रेस के पास न कुछ है।
सुशील भाई, क्या प्रधानमंत्री मोदी रैली कर रहे हैं?
कभी देश के सर्वाधिक राज्यों पर राज करने वाली कांग्रेस की हालत यह है कि Uttarakhand में इनके दाही पर सिनक गए।
सुनिए,
दाही पर इनके विधायक सिमट गए। और आज ये लोग जो बात बता रहे हैं यहाँ बैठ कर अमरजीत जी, आपको धरातल का नहीं पता है। बहुत खराब स्थिति होने वाली है कांग्रेस की,
मैं बता रहा हूं आपको, आपके
धरातल की हकीकत बताऊं
इतनी खराब
छह छह लाख
सर आपको,
स्थिति अमरजीत से होने वाली है कांग्रेस
सुशील जी आपको
देखिए, सुनिए मेरी बात, सुनिए, एक
की।
सुनिए, सुशील जी सुनिए।
सेकेंड, एक सेकेंड, सुशील त्यागी जी, सुशील त्यागी जी, अमरजीत जी, एक सेकेंड।
जी।
मैं धरातल की हकीकत हल्द्वानी की आपको बताता हूं, क्योंकि मैं खुद देखकर आया हूं, मैं वही बता रहा हूं, आप बीती बता रहा हूं। हल्द्वानी और खास तौर पर उधम सिंह नगर का मैं जिक्र करूं, नैनीताल का जिक्र करूं, सबसे बड़ी समस्या मालूम है आपको क्या है वहां? मैं पूरे कुमाऊं का दौरा करके आया हूं और खटीमा तक गया था और परसों ही मैं लौटा हूं खटीमा से कल। मैं हकीकत आपको बताने वाला हूं कि सबसे बड़ी समस्या क्या है वहां की। अगर आप लोग चाहते हैं तो मैं बताता हूं। सबसे बड़ी समस्या, अगर आप निजात दिला सकते हैं हल्द्वानी को, सबसे बड़ी समस्या बता रहा हूं। वहां के लोगों ने मुझे बताई कि वहां के युवाओं में, उनके रगों में नशा प्रवास कर चुका है। वहां पर धड़ल्ले से नशे का कारोबार चल रहा है, नशे का कारोबार। मैं हल्द्वानी का ही जिक्र कर रहा हूं और हो सकता है कि आप लोग भी उससे अवगत हों, लेकिन इस विषय को लेकर कोई भी राजनीतिक दल खुलकर बोलने के लिए तैयार नहीं है कि हल्द्वानी जैसे शहर में नशे का कारोबार चल रहा है। और News World India जिम्मेदारी के साथ कह रहा है कि हम जल्दी इस विषय को लेकर एक बड़ा खुलासा करेंगे कि किस तरह से हल्द्वानी के भीतर नशे का कारोबार चल रहा है और सब राजनीतिक दल खामोश हैं। यह बहुत गंभीर विषय है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि मुद्दों पर बात करिए साहब, चर्चा हो लेकिन मुद्दों पर हो। मैं एक बात, विशाल चौधरी जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं जो कि प्रदेश उपाध्यक्ष हैं आम आदमी पार्टी के। विशाल जी, मेरा ऑडियो आ रहा है आपको?
जी, मुझे सुन पा रहे हैं आप?
जी विशाल जी, देश के प्रधानमंत्री आज हल्द्वानी के दौरे पर थे।
जी बताइए।
बीजेपी ने कहा यह भीड़ संकेत है कि हम चुनाव जीत रहे हैं और अब की बार 60 पार। आपकी प्रतिक्रिया?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि Uttarakhand को बने हुए 21 वर्ष हो चुके हैं और 10 साल भारतीय जनता पार्टी का सत्ता Uttarakhand में रही है, 10 साल कांग्रेस की सत्ता Uttarakhand में रही है। आज माननीय मोदी जी जब Uttarakhand के दौरे पर आए तो उन्होंने जो घोषणाएं करी हैं वो मूलभूत सुविधाओं पर करी है, अस्पताल पर, सड़क पर। तो मुझे लगता है कि जब किसी व्यक्ति को 5 साल सत्ता में रहने के बाद अपना रिपोर्ट कार्ड प्रेषित करना चाहिए था, तब आप शिलान्यास की बात कर रहे हैं।
अब तो जनता आपसे ये पूछना चाहती है कि आपने 5 साल में क्या ऐसे विकास कार्य किए हैं जिससे प्रभावित होकर, आकर्षित होकर जनता आपको पुनः सत्ता में लाने का प्रयास करे। लेकिन मैं पुनः ये कहना चाहूंगा कि जिस प्रकार से आज हमारे युवा सड़कों पर रोजगार के लिए आंदोलन कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी की सत्ता में जिस प्रकार से भ्रष्टाचार व्याप्त है, चाहे वो आप एक ज्वलंत प्रकरण ले लें कल का, जिसमें कि आपके विधायक लैंसडाउन के दिलीप रावत जी आपके ही मंत्री पर भ्रष्टाचार का आरोप लगा रहे हैं, हरक सिंह रावत जी पर, और आपकी सरकार में बैठे हुए लोग जो जिम्मेदार लोग हैं वो मौन हैं। आपके मुख्यमंत्री पर खनन के अवैध ट्रकों को आवागमन कराने के लिए पत्र जारी किया जा रहा है। Uttarakhand मुक्त विश्वविद्यालय में आपके मंत्रियों द्वारा बैकडोर से एंट्री की जा रही है।
हम्म
आज आप देख सकते हैं कि हमारे पीआरडी के जवान जो फ्रंटलाइन वर्कर्स रहे कोरोना काल में, 4600 रुपए ग्रेड पे के लिए वो गांधी पार्क पे उनके परिजन आंदोलन कर रहे हैं। तो आप कौन से सपनों का Uttarakhand दिखा रहे हैं हमको?
बताइए, डबल इंजन पर सवाल है सुशील जी, जवाब दीजिए आप, फिर अमरजीत जी आपके पास आ रहा हूं।
आज माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं कहकर गए, माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं कहकर गए आज कि हम लोगों ने एक सैटेलाइट केंद्र स्थापित किया है उधम सिंह नगर में, जिससे कुमाऊं को बड़ा लाभ मिलेगा। तो मैं कहना चाहूंगा कि जो भी महिमा मंडित करी हुई भाषण था आज, उसमें मैं समझता हूं धरातल के आधार पे कहीं भी उसका कोई समानता मुझे नहीं नजर आ रही थी।
ओके ओके, वैलिड पॉइंट है।
जितनी घोषणाएं थी वो कोरी घोषणाएं थी।
विशाल जी एक सेकंड, आप अपनी बात, आपने सवाल उठाया, जवाब ले लीजिए, जवाब दीजिए सुशील जी।
तिलक जी, आपने जो अभी बढ़ता नशे का विषय उठाया, वास्तव में मैं इससे सहमत हूं। और न केवल हल्द्वानी, न केवल Uttarakhand, ये संपूर्ण भारतवर्ष में बहुत तेजी से नशे का एक जो कारोबार है ये बढ़ रहा है, ये चिंता का विषय है।
सुशील जी, सुशील जी, सुशील जी, सुशील जी मेरा मुंह मत खुलवाइए सर, मैं खटीमा भी होकर आया हूं।
और हमेशा चाहे अभी एक एडवाइजरी भारत जी जी
खटीमा में सर पता है वहां पर एक बियर फैक्ट्री खुल रही है, सुनने में आया, बियर फैक्ट्री।
जी जी बियर फैक्ट्री या कोई एंसिलरी, ये कोई
वो पता उसमें आरोप पता किस पर लग रहा है, कौन खोल रहा है? इसलिए कह रहा हूं सर विषय पर आए, मैं विषय पर आना चाह रहा हूं। मैं सिर्फ यह जानना चाह रहा हूं कि आज आप लोकार्पण कर रहे हैं 17 करोड़ की योजनाओं का लोकार्पण, फिर कह रहे हैं कि 20 करोड़ की योजनाओं का, 30 करोड़ की, 100 करोड़ की, ये आज शिलान्यास क्यों हो रहे हैं? आज तो लोकार्पण होना चाहिए था सर।
ये तो 2017 से हम शिलान्यास, जिस चीज का शिलान्यास करते हैं तिलक जी, उसका लोकार्पण भी करते हैं। आपको पता नहीं, विद इन टाइम फ्रेम हमने जो ऑल वेदर रोड थी वो पूरी नहीं की क्या?
अच्छा। हम्म
हमने बद्रीनाथ और केदारनाथ का जो आपने देखा होगा निर्माण कार्य, वो नहीं किया क्या?
हम्म
हमने दो दो मेडिकल कॉलेज बनाए, वो नहीं किया क्या?
हम्म
हमने लोगों को 1 रुपए में पानी देने का जो काम हमारा चल रहा है, और अभी Uttarakhand में देश का पहला ऐसा राज्य है जो जेजेएम मिशन में हम नंबर 1 हैं। ये सारे कार्य लोगों की जो मूलभूत चीजें हैं, इनका लोकार्पण भी तो करते हैं।
हम्म हम्म
किसने कहा कि शिलान्यासी? हम शिलान्यास जिस चीज का करते हैं, अभी धामी जी ने जो 4.5 माह में जितने भी शासनादेश किए उनका वित्तीय प्रबंधन भी किया, उन पर काम हो रहे हैं।
हम्म।
ये विपक्ष के लोग केवल,
जवाब दीजिए विशाल जी, फिर मेरे 3 सवाल है, मैं उसी से जोड़कर। आपने कहा ना आपको मालूम नहीं, वाकई में मुझे नहीं मालूम, मैं वो सवाल पूछूंगा आपसे, उसका जवाब दे दीजिएगा प्लीज। विशाल जी जवाब दीजिए, फिर उसके बाद अमरजीत जी आपके पास आ रहा हूं।
जी, सबसे पहले तो मैं आपकी बात को बहुत गंभीरता से ले रहा हूं, जिस प्रकार से मेरे भी संज्ञान में नहीं था कि खटीमा विधानसभा क्षेत्र में एक बियर फैक्ट्री खोली जा रही है जिसमें कि गंभीर आरोप लग रहे हैं। तो आपका संकेत मैं समझ रहा हूं
हम्म
कि प्रदेश के मुखिया हमारे देवभूमि के प्रति कितने चिंतित नजर आ रहे हैं।
हम्म
साथ ही जिस प्रकार से एक भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्र प्रेम दिखता है, भारतीय जनता पार्टी धर्म संसद के माध्यम से अन्य माध्यमों से बार बार राष्ट्र प्रेम की बात करती है, लेकिन आपके राष्ट्र प्रेम में बेरोजगारी, भूखमरी, अशिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाओं का जो बदहाल होने की जो स्थितियां हैं, उसका कहीं कोई स्थान नहीं है।
हम्म हम्म।
विशाल जी, दिल्ली में परचून की दुकान पर बिकती हुई बियर तो नहीं दिखाई देगी?
मैं सर मेरी मुझे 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 सर मुझे अपनी बात पूरी कर लेनी दीजिए ना, मैंने आपके बीच में नहीं बोला, आप गरिमा बना के रखे ना, अपने डिबेट की गरिमा बना के रखे। त्यागी जी मेरी बात सुन लीजिए। आपको मैं ये पूछना चाहता हूँ, मैं पूछना चाहता हूँ कि जब देखिए भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस हो, दोनों ही राजनीतिक दलों को Uttarakhand की जनता ने मौका दिया है।
हाँ, वो दिल्ली में भी देख लेना एक बार।
जब तक 9 विधायक कांग्रेस में थे तो काले चोर थे, भारतीय जनता पार्टी में आते ही पता नहीं कौन सी थी वॉशिंग मशीन और गंगा जल है भारतीय जनता पार्टी पर, ये सारे पवित्र हो गए भाई। और जब आर्या जी और उनके बेटे दोबारा पुनः कांग्रेस में चले गए, वो फिर चोर हो गए। तो ये जिस प्रकार की छिछलेदार हल्की राजनीति Uttarakhand में देखने को मिल रही है।
नहीं नहीं विशाल जी वो छोड़ दीजिए, वो Uttarakhand का दुर्भाग्य है। मेरा ये मानना है वो Uttarakhand का दुर्भाग्य है। आया राम गया राम, दल बदलना, कोई यहां कोई वहां। सर मंच पर आधी कैबिनेट बैठी हुई थी, आज मैं देख रहा था, अमरजीत जी नाराज मत होइएगा, ये कल तक ये वही भ्रष्टाचारी थे जिनके ऊपर आरोप लगे कि ये भ्रष्टाचारी हैं, जिन्होंने स्कूटर के नंबर गिनवाए वो परेड ग्राउंड में आज भी याद है। सर ये विषय बहुत गंभीर है, इस पर अभी मैं चर्चा नहीं करना चाहता। मैं ये जानना चाह रहा हूं कि ऐसे हालात में जो शिलान्यास हो रहे हैं, इससे आप लोग नाराज क्यों हैं?
जी जी
अमरजीत जी।
जवाब दीजिए।
नहीं, आप इनका पूर्व में काम देख लीजिए ना, शिलान्यास हो, ठीक है, अच्छी बात है, आपकी कोई दूरदृष्टि होनी चाहिए, कोई योजनाएं होनी चाहिए। अब तक जो काम किए इन्होंने, केवल शिलान्यास जो हम कांग्रेस के समय के थे या कांग्रेस ने जो काम शुरू करे, इन्होंने उसके शिलापट बदलने का काम किया, वो केदारनाथ हो, ऑल वेदर रोड हो या अन्य बातें हो। इनसे पूछे 5 सालों में क्या किया तो केवल उंगलियों पे काम वही गिनाएंगे जो कांग्रेस ने शुरू कराए थे। धरातल पे इनके पास कुछ नहीं कहने की बात। और रही बात इनके कितने काम हो रहे हैं Uttarakhand में, इनके मंत्री कहते हैं कि अधिकारी सुन नहीं रहे इनकी। किस प्रकार से मंत्रियां चिट्ठियां लिख करके अपनी शराब के अधिकारियों को वहां अपने क्षेत्र में लगवाना चाहते हैं, किस प्रकार से मुख्यमंत्री चिट्ठियां लिखते हैं कि गाड़ियों को छोड़ दिया जाए खनन की। ये तो खनन प्रेमी हुए, इनका कोई मतलब। बात रही यहाँ नशे की आप बात कर रहे थे, शराब की बात कर रहे थे, आपने तो खटीमा की बात करी, किच्छा की बात करी, वहां शराब फैक्ट्री लग रही है। आप भूल गए त्रिवेंद्र सरकार के समय देवप्रयाग में फैक्ट्री खुली शराब की। उस वक्त जब ये विपक्ष में थे तो ये आरोप लगाते थे डेनिस की, और आज डेनिस को बढ़ावा कौन दे रहा है? यही दे रहे हैं। तमाम कैंटीन में, सड़कों में आज भी डेनिस बिक रही है, क्यों नहीं बंद करे डेनिस इन्होंने? केवल और केवल ये आरोप की राजनीति करते हैं। हकीकत यह है कि शराब से भी इनका प्रेम है, खनन से भी इनका प्रेम है, अधिकारी इनको सुनते नहीं है। क्या उपलब्धि बताकर जनता के बीच में जाएंगे मुझे नहीं पता। जो शिलान्यास कांग्रेस के समय में हुए, अब मैंने बताया
आप सुन नहीं रहे, उपलब्धि तो गिनवा रहे हैं सुशील जी। सुशील जी ये कह रहे हैं फिर से उपलब्धि गिनवा दीजिए। इनको बताइए कि हमने डोपला रडार भी लगा दिया डबल इंजन में।
कोरी इनसे पूछ लीजिए, एक मिनट, एक बात पूछिए इनसे, नहीं, एक बात पूछिए और पूछिएगा कि जो ये ऑल वेदर रोड की बात करते हैं, जो केदारनाथ की बात करते हैं, बद्रीनाथ की बात करते हैं, पूछिएगा क्या ये काम कांग्रेस के समय में शुरू हुए थे या इनकी सरकार ने शुरू किए?
एक सेकंड अमरजीत जी, अमरजीत जी आप ही के सामने पूछ रहा हूं,
मुझे बताएं जरा कृपया।
किससे पूछूं, राजेंद्र भंडारी से या इनसे?
नहीं, राजेंद्र भंडारी भाई तो कोई नहीं, आप सुशील भाई से पूछ लीजिए जो बात करते हैं 7,500 करोड़ रुपया, 7,500 करोड़ रुपया यूपीए की सरकार देकर के गई थी केदारनाथ को बनाने के लिए, पुनः निर्माण के लिए 3,500 करोड़ रुपया के।
अच्छा ओके, सुशील जी आप ही बता दीजिए। पता है भंडारी जी क्या कह रहे थे, बद्रीनाथ के पूर्व विधायक अमरजीत जी, एक किस्सा सुनाता हूं, किस्सा सुना रहा हूं, फिर उसके बाद सुशील जी के पास जा रहा हूं।
हाँ, और ये भूल सुनाइए। जी जी,
राजेंद्र भंडारी जी से मैंने पूछा, जैसे आपने कहा, सुशील जी सुनिएगा जरा ध्यान से, मैंने उनसे पूछा कि आप जब विधायक थे तब बद्रीनाथ से आते थे देहरादून, तब कम समय लगता था या आज कम समय लगता है?
जी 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 जी, मैं सुन रहा हूँ।
तो कहते हैं आज कम समय लगता है, आज कम समय लगता है बद्रीनाथ से देहरादून आने में। ये मैंने नहीं कहा, आप ही के पूर्व विधायक, पूर्व कैबिनेट मंत्री राजेंद्र भंडारी जी बता रहे थे मुझे। मैंने कहा चलिए आपकी बात सच हो सकती है, लेकिन अब मैं आता हूं मुद्दे पर। सुशील त्यागी जी ये कह रहे हैं कि हिसाब तो देना पड़ेगा कि 5 साल में डबल इंजन की सरकार ने किया क्या। एक तो इनको वो वाला हिसाब दे दीजिए सर, डोपलार रडार वाला, कि लग गया कि नहीं लगा डोपलार रडार।
जो लगना था, और उसका हिसाब दे दीजिएगा सुशील जी इनको, जो गांव गोद लिए थे आप लोगों ने वो गोद में है या बड़े हो गए। और तीसरा हिसाब इनको ये दे दीजिएगा कि देवस्थानम बोर्ड जो बनाया था वो त्रिवेंद्र जी ने सही बनाया था या अभी धामी जी ने जो फैसला लिया वो सही था। इनको वो वाला हिसाब भी दे दीजिएगा कि लोगों के रोजगार को लेकर जो आप लोगों ने गारंटी ली थी, 4.5 लाख बेरोजगार आज भी रजिस्टर्ड बेरोजगार हैं Uttarakhand में, फिर आपने किन किन को पकड़ के रोजगार दिया उसका हिसाब भी दे दीजिए सर, इनको जवाब दे दीजिए सर प्लीज।
तरुण जी, अमरजीत जी को बताइए, अगर ये इतने ही विकास के पुरोधा थे तो 2017 में 33 से 9 पर ना आते। इतनी ही अगर चिंता थी। मैं गिनवाता हूं आपको अमरजीत जी, मैं गिनवाता हूं, सुनिए ध्यान से, आप अभी ध्यान से सुनिए, अभी ध्यान से सुनिए, आपका टाइम खत्म हो गया।
तो जनता, हाँ गिनाइए गिनाइए, केवल जुमले, बात तो वही जुमले की है क्योंकि आपकी सरकार ने, प्रधानमंत्री मोदी बात करते तो अफवाह आप लोग फैलाते हैं, झूठ आप बोलते हैं, झूठ आप बोलते हैं जी।
अब प्लीज आप सुनिए, आप सुनिए प्लीज। तरुण जी, तरुण चावला जी, अमरजीत जी से पूछिए कि जब केंद्र सरकार में हरीश रावत हरिद्वार से विधायक थे, वो अपने आप को गन्ना पुत्र कहते हैं, उन्होंने कहा था कि हरिद्वार या उधम सिंह नगर में मैं गन्ने का शोध केंद्र स्थापित करूंगा।
तिलक चावला,
कहीं दिखाई देता है क्या?
गंगा साफ हो गई क्या
आप केवल आरोप लगाकर भागना।
तिलक जी, ये
और मैं अमरजीत जी
सर?
सवालों का जवाब दे रहे हैं कि सवालों पर
आपको एक बात पूछूं,
मुद्दे पर आए।
सवाल कर रहे हैं?
अभी आपने जो रोजगारी का Uttarakhand बनने के बाद प्रत्यक्ष, अरे भैया आप सुनिए, Uttarakhand बनने के बाद प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जितने रोजगार सृजन करने का काम भारतीय जनता पार्टी ने आज तक किया है, वो कोई नहीं कर सकता।
ये सवालों के जवाब नहीं, सवाल का जवाब दे रहे हैं कि सवालों पर सवाल कर रहे हैं आप? आप सवाल पर सवाल कर रहे हैं, आप सवालों का जवाब नहीं दे रहे चावला जी के। आप आज तमाम लोग सड़कों पे हैं, तमाम लोग सड़कों पे हैं, तमाम लोग सड़कों पे हैं।
हमने जो रोड कनेक्टिविटी Uttarakhand में हमने दी है, आपको पता नहीं था कितनी विषम परिस्थिति कोविड के दौरान क्या हालत थे जो आप छोड़कर गए थे।
अगर आपने रोजगार दिया सड़कों पे क्यों है लोग? नहीं, हम
अस्पतालों में ना डॉक्टर थे न सामान था।
तो क्या हाल बना दिया Uttarakhand का, मुझे ये बता दीजिए ना, कितनों को रोजगार दे दिए अभी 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 सुनिए, चावला जी ने अभी कहा 4.5 लाख करोड़ आज, 4.5 लाख बेरोजगार आज भी हैं।
आप चैनल जिस साथ गोई से यहाँ आप दिखाना चाहते हैं, Uttarakhand की जनता आपको 2022 में बहुत बुरी स्थिति करने वाली है।
ये मुझे बताइए। नहीं,
मैं आपको बहुत
मैं
विशाल चौधरी जी,
आप सवालों के जवाब ही नहीं दे रहे।
ईमानदारी से आपको
जी तरुण जी,
अमरजीत जी, एक
Uttarakhand की
बताइए, सवालों का जवाब ही नहीं दे रहे।
सेकंड एक सेकंड।
नहीं, सवालों का तो जवाब ही नहीं दे रहे तो।
सुशील जी, मैंने जो महत्वपूर्ण सवाल पूछे उसके जवाब नहीं आया। विशाल जी, मैंने कोई गलत सवाल पूछ लिया था क्या?
तरुण जी
मैं चाह रहा हूं कि मुद्दों पर चर्चा हो ना।
नहीं, तरुण जी, जिस मुद्दे पर आप बात करना चाह रहे, कभी भी भारतीय जनता पार्टी के और कांग्रेस के प्रवक्ता उस पर अपनी बातों को स्पष्टता से नहीं रखेंगे, क्योंकि वो ये कहेंगे आपने 7 का खून किए, दूसरा कहेगा आपने 10 खून करे, लेकिन कभी ये कोई नहीं बताएगा कि हमारी उपलब्धियां क्या है। मैं तथ्यों के आधार पर कुछ बात करना चाहूंगा। सुशील साहब, अगर कुमाऊं के विषय में आप बात करना चाहें तो कोरोना काल में यदि आप आज का समाचार पत्र भी उठा के पढ़ें, जिन अस्पतालों में आपके पास बेड और ऑक्सीजन सिलेंडर्स उपलब्ध हैं, वहां पर आपके पास ना तो एनेस्थीसिया के डॉक्टर हैं ना फिजिशियंस।
दूसरी बात, आप धरातल की बात कीजिए। आप जो बातों को राजनीतिक दृष्टिकोण दे रहे हैं कि मेरी 50 सीटें आ गई, उसकी 40 सीटें आ गई, ये महत्वपूर्ण नहीं सर। आप ये बताइए मुझको कि 3000 स्कूल, सरकारी स्कूल आज आपके कार्यकाल में बंद हो चुके हैं। एक बहुत बड़ी विडंबना बताऊंगा, सीएम हाउस से मात्र 3 किलोमीटर दूर दून अस्पताल देहरादून में जो है, आज से 2-3 माह पहले तक वहां पे एमआरआई की मशीन नहीं थी। दूसरी, ये तथ्यात्मक बातें हैं, पता कीजिए शासन के जो अभिलेख हैं उनमें, ये प्रशासन के पास ये सारे रिकॉर्ड हैं। आपको मैं बताना चाहूंगा,
वो एमआरआई मशीन लग नहीं सकी, आ तो गई है, अभी इंस्टॉल तक नहीं कर सके लोग। वो एमआरआई मशीन आज तक इंस्टॉल तक नहीं कर सके लोग।
मेरी बात पूरी होने दीजिए सर। दूसरी बात, मैं आपसे जी मैं मेरी बात पूरी होने दीजिए सर।
अरे विशाल जी,
मैं आपको पूछना चाह रहा हूं कि आज जो
आपकी दिल्ली में जो सरकार थी, कोविड में सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से फटकार लगाई और लोग मर रहे थे, अगर देश का स्वास्थ्य मंत्रालय दिल्ली को ना संभालता तो आप यहाँ ना बैठे हुए होते।
सर मेरी बात पूरी होने देंगे आप? सर सर मेरी त्यागी जी मेरी बात आप पूरी तो होने दीजिए।
आपकी इतनी खराब स्थिति थी, आप डंका बजाते, हमने शिक्षा में सुधार किया, हमने स्वास्थ्य में सुधार किया।
आज त्यागी जी, हमारी इतनी खराब स्थिति होती तो भारतीय जनता पार्टी के मंत्री की तबीयत जब खराब हुई तो दिल्ली इलाज कराने ना जाते।
क्या स्थिति थी दिल्ली में? देश का सुप्रीम कोर्ट ने आपके मुख्यमंत्री को कटघरे में खड़ा किया और आपको ध्यान नहीं है।
जब कोरोना काल में भारतीय जनता पार्टी के विधायकों और मंत्रियों की हालत खराब हुई तो उन्हें Uttarakhand के अस्पतालों पर विश्वास नहीं रहा, वो इलाज कराने कहाँ गए?
आपको क्या ध्यान नहीं है? उन्होंने चैनल पे कहा था, सुप्रीम कोर्ट का आदेश था कि 2 दिन में आप बताइए, अगर स्थिति नहीं संभल रही तो हमको बताइए।
दिल्ली। क्यों लोग रेफर करते हो दिल्ली आप? भाई आप लोग आज Uttarakhand की विडंबना दुर्भाग्य है कि जब कोई Uttarakhand का नागरिक अपना इलाज कराने ब्लॉक स्तर पर जाता है, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में जाता है, तो उसको जिला अस्पताल भेज दिया जाता है और जिला अस्पताल से कहाँ रेफर करा जाता है?
आप यहाँ जो आज लेक्चर दे रहे हैं, आप दिल्ली के लोगों का भला नहीं कर सके और आप राजनीतिक ब्लैकमेलिंग करने के लिए Uttarakhand में जो आए हैं, आपको कुछ नहीं मिलने वाला।
हल्द्वानी जिला अस्पताल से उसको दिल्ली रेफर करा जाता है।
आप
भाई दिल्ली बार बार रेफर करके काम नहीं चलेगा, अब दिल्ली को Uttarakhand में लाना पड़ेगा, वो व्यवस्था Uttarakhand में लानी पड़ेगी।
टीआरपी के लिए Uttarakhand में आए हैं। अरे Uttarakhand के शहीदों का अपमान करते हो और Uttarakhand के लोगों से किस मुंह से अब यहाँ वोट मांगने आए हो?
Uttarakhand के लोग ये स्वयं जानते हैं कि जब उनका स्वास्थ्य खराब होता है तो उनको दिल्ली रेफर किया जाता है, क्योंकि Uttarakhand में ये स्वास्थ्य सुविधाओं नहीं है।
आप दिल्ली में सेना के शौर्य प्रश्न चिन्ह लगाते हो, आपका जन सरोकार से कोई मतलब नहीं है।
सर मैं आपसे पूछना चाहता हूं,
आप
अच्छा, यहां पे भी है।
सेना की आप बात करते
यहाँ लेक्चर दे रहे
अच्छा चलिए, ये भी
हो।
हैं कि यहाँ
राजद्रोही है।
जी जी तरुण
अच्छा ओके ओके,
स्वास्थ्य सेवाएं नहीं है,
जी,
एक मिनट विशाल जी, विशाल जी,
आपको दिखाई नहीं देता दिल्ली में किस तरह थे।
तरुण जी, तरुण जी,
सुशील जी, सुशील जी, मेरा नाम तिलक चावला है, TILAK Tilak Chawla. मैं एक बात जानना चाह रहा हूं, ऐसे हालात में Uttarakhand में चुनावी रैलियों का शोर है, सुशील जी मुझे एक बात समझाइएगा कि क्या देश के प्रधानमंत्री के आने से बीजेपी को फायदा होगा या फिर नहीं?
तिलक जी, अरे तिलक जी, केवल भारतीय जनता पार्टी के नहीं, देश के ही नहीं, वो दुनिया के महान नेता हैं। हमारे नेता के जिसको जनता पलक पावड़ों पर रखती है, उनके आने से हमें फायदा नहीं होगा क्या?
बिल्कुल, तो 60 पार हो जाएगा मोदी के चेहरे पर।
तिलक भाई,
एक सेकंड अमरजीत जी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, 60 पार हो जाएगा मोदी जी के चेहरे पर।
तो सुशील जी, मैं ये
निश्चित रूप से वो हमारे नेता हैं, हम उनके नेतृत्व में काम करते हैं, हमने अपने लक्ष्य को पार करेंगे।
अच्छा,
तिलक जी,
तो यानी डबल इंजन के हिसाब से मोदी जी 60 पार का नारा तो 60 पार हो ही जाएगा, कुल मिला के आप ये कह रहे हैं।
डबल इंजन की जो सरकार है उसी के कारण इतना हजारों करोड़ रुपए का, लाखों करोड़ रुपए का विकास हो रहा है। और तिलक जी, मैं आपके चैनल पे कहना चाहता हूं, इनकी भी सरकार थी 2017 में, कांग्रेस की भी सरकार थी और केंद्र में भी इनकी रही है सरकार। आप जो कांग्रेस के प्रवक्ता यहाँ बैठे हैं, अगर मुझे 5 काम गिना दे, 5, केवल 5, हम गर्व और फख्र से कहते हैं हमने उत्तरांचल के लोगों की सेवा की है, विकास के
सुशील जी, सुशील जी, सुशील जी,
तिलक चावला जी का जवाब आप दे नहीं पाए।
नए
सुशील जी,
सुशील जी, तिलक चावला जी का जवाब नहीं दे पाए आप।
आप
उन्होंने आपसे 4 सवाल किए, एक सवाल का जवाब नहीं दिया आपने।
मैं दोबारा पूछ लेता हूं
तिलक
सवाल पर
अमरजीत जी, हो सकता है वो ऑडियो
जी की सब
ना,
नहीं गया होगा।
लेकिन
जवाब ही नहीं है।
अमरजीत जी मुझे लगता है वो
आप जो रिपोर्ट कार्ड
सुशील जी ने एक
ऑडियो गया नहीं था,
मांगने आए हो
बात का जवाब नहीं दिया, ये सवाल पर सवाल करने वाले लोग।
वो ऑडियो नहीं गया था। मैं दोबारा पूछ लेता हूं अमरजीत जी, वो ऑडियो प्रॉब्लम आ गई थी, वो ऑडियो नहीं गया था उन तक, वो मुझे लगता है कि ऑडियो की समस्या, टेक्निकल दिक्कत होगी, वो दोबारा पूछ लेता हूं मैं। सुशील जी, वो ये कह रहे हैं कि एक तो इनको डॉपलर रडार का, क्योंकि आपने कहा कि पिछला हिसाब किताब होता तो सर ये सत्ता में होते ना, अगर इन्होंने काम किया होता तो ये सत्ता में होते, अब आप सत्ता में हैं, वो भी डबल इंजन के साथ, है ना सर, और आपकी बात 60 पार है। इनको जवाब दे दीजिए सर। मेरा सवाल यह था कि इनको बताइए वो डॉपलर रडार लगना था कहां पे लगा, पहले तो वो लोकेशन बता दीजिएगा। इनको ये बता दीजिएगा कि वो जो गांव गोद लिए थे आपके सांसदों ने, वो गांव बड़े हो गए, गोद लिए, विकास तो हो गया होगा, वो गोद लिए गांव कहां गए। इनको बता दीजिएगा वो देवस्थानम बोर्ड जो था उसको लेकर जो त्रिवेंद्र जी ने फैसला सही लिया था या फिर धामी जी ने। इनको बता दीजिएगा कि गैरसैंण को लेकर डबल इंजन की सरकार ने क्या किया, और इनको बता दीजिएगा वो रोजगार का जो आंकड़ा था, 4.5 लाख बेरोजगार जो हैं आज भी रजिस्टर्ड हैं Uttarakhand में, तो वो जिनको पकड़ पकड़ के आपने रोजगार दिया वो कौन थे और जो रजिस्टर्ड वाले वो कौन है? सर जवाब दे दीजिए सुशील जी।
तिलक जी, हमने सदन में रोजगार का आंकड़ा पेश किया था, आपको ध्यान होगा। तिलक जी, डोपलार लगाने का जो काम था प्रोसेस में है।
है ना
तिलक जी, हमने जो विकास की चीजें की हैं वो कांग्रेस के लोग क्या पूछेंगे हमसे?
जी?
हमने हर क्षेत्र में,
नहीं नहीं, कांग्रेस नहीं पूछ रही, मैं पूछ रहा हूं, मैं कांग्रेस वाला नहीं हूं, मैं तो सवाल सत्ता से पूछता हूं।
जी बताइए जी,
ये अमरजीत जी भी सत्ता में आएंगे या आ जाएंगे या आना होगा, फिर मैं इनसे सवाल पूछूंगा यही।
अच्छी बात है, आपका काम है सत्ता का मार्गदर्शन करना।
है ना? मैं तो जनता के सवाल पूछ रहा हूं, जवाब दीजिए।
जी जी, मैंने आपको बताया है, दो प्लान लगाने का जो काम है वो प्रोसेस में है, आपको पता ही होना चाहिए।
लग गया। अच्छा सर, विदेश सर दुनिया कांप रही है मोदी जी के नाम से, समझ रहे हैं आप, दुनिया कांप रही है मोदी जी के नाम से, डॉपलर रडार नहीं लगा सर Uttarakhand में।
रोजगार हमने सर्वाधिक रोजगार का आंकड़ा,
बताइए अमरजीत जी कैसे उल्टा सीधा ऐसे आरोप लगा रहे हैं,
तिलक जी डोपलर रडार भी लगेगा, प्रोसेस में है प्रक्रिया।
लग जाएगा ना?
अब आप क्या कहते हैं, रोजगार हमने जितने राज्य बनने के बाद सर्वाधिक रोजगार दिया और उसके आंकड़े श्रम मंत्री ने हाउस में दिए।
अच्छा, जिसके ऊपर उन्होंने कहा कि 5 साल पहले कुछ और आंकड़े थे, 3 साल बाद कुछ और हुए, और फिर उसके बाद इस साल कुछ और हो गए, जिस पर काजी निजामुद्दीन ने भी सवाल उठाया था सदन में।
जी नहीं, मनरेगा में जो आंकड़े अगर उनको ऐड करेंगे तो वो इससे ऊपर जाएगी तिलक जी।
चावला जी, चावला जी, चावला जी, रोजगार के आंकड़े इनके सुन लीजिए तो मुझे लग रहा है 10 उंगलियां खत्म हो जाएंगी। कोई 19,000 बताता है, कोई 28,000 बताता है, कोई 7 लाख बताता है, कोई 8 लाख बताता है। मतलब आप ये समझ लीजिए, जितने मंत्री उतने आंकड़े, जितने मंत्री उतने आंकड़े। आपने देवस्थानम की बात करी, उस पर उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। आपने पूछा आपके सांसदों ने जितने गोद लिए थे गांव, उनका क्या हुआ, उनको कोई जवाब नहीं है। ये स्थिति है इनके पास जवाब देने, केवल डिबेट को भटकाया कैसे जाए, डिरेल कैसे किया जाए, सवालों से बचा कैसे जाए, इस काम में मेरे सुशील भाई माहिर है। ये सवालों का जवाब नहीं देंगे आपके भी नहीं।
ऐसा है तिलक जी।
विशाल जी, विशाल जी, आम आदमी पार्टी के दिमाग में झाड़ू फिरा है।
जी
अभी मेरे पास खबर ये आई है कि धामी जी ने बोला है
हेलो हेलो।
आम आदमी पार्टी को लेकर, वो ये कह रहे हैं कि आप लोग Uttarakhand विरोधी हैं, Uttarakhand का सर्वनाश करने के लिए आप लोग प्रयास कर रहे हैं, ऐसा हम होने नहीं देंगे, आप लोग कांग्रेस की बी टीम है।
जी
मैं बड़ा कंफ्यूज रहा, मैं पूरे Uttarakhand को घूम लिया, ये नहीं समझ में आया आप किसकी बी टीम है, बीजेपी की या कांग्रेस की। ये कह रहे हैं कि आप इनकी बी टीम है, यानी बीजेपी बोलती है बी टीम है कांग्रेस की, कांग्रेस वाले कहते हैं बीजेपी की बी टीम है।
जी,
मुद्दों पर कोई आ ही नहीं रहा।
मैं ये कहना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व हमेशा से सबसे बड़ा राष्ट्रभक्त खुद को समझता है, लेकिन आम आदमी पार्टी मुख्यमंत्री के रूप में एक कर्नल को प्रोजेक्ट करती है Uttarakhand में, जिनको शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया है, जिनको सेना में विशिष्ट मेडल से सम्मानित किया गया है। दूसरी बात, आध्यात्मिक राजधानी की बात हम लोग करते हैं। मैंने आपको बताया कि कहीं ना कहीं भारत की राजनीति में जो ऐतिहासिक परिवर्तन दिल्ली चुनाव नतीजों के बाद आया, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी पूरी बौखला गई है। आज बीजेपी को कांग्रेस से नहीं, आम आदमी पार्टी से डर लगता है, क्योंकि 2000 विधानसभा जो 2019 की जो विधानसभा चुनाव थे दिल्ली के, उसमें मैं स्वयं आम आदमी पार्टी की तरफ से एक कार्यकर्ता के रूप में काम कर रहा था, जहां पर 200 सांसद, 75 कैबिनेट मंत्री और 11 मुख्यमंत्रियों की फौज आम आदमी पार्टी को रोकने के लिए भारतीय जनता पार्टी के द्वारा खड़ी करी गई, लेकिन उसके बाद भी मात्र 8 विधायक जीत कर आए। जनता ने मोहर लगाई आम आदमी पार्टी के कार्यों पर। आज पंजाब चुनाव में हमारी लड़ाई किससे है? कांग्रेस से। और ये कांग्रेस के लोगों को तोड़कर, जो कांग्रेस के पूर्व मंत्री थे, आप पूर्व मुख्यमंत्री हैं रहे, उनको तोड़कर आप उस पार्टी के साथ गठबंधन कर रहे हैं, तो कांग्रेस की बी टीम आप होए या हम होए?
विशाल जी,
जी जी, मेरी बात पूरी होने दीजिए सर।
आप ये कह रहे हैं कि मैं समझ गया आपकी बात, आप ये कह रहे हैं कि ये हाँ, ना आप ए है ना बी है।
सर मेरी बात पूरी होने दीजिए। मैं आप कुछ तथ्य करना चाह रहा हूँ सर, मैं एक तथ्य और रखना चाह रहा हूँ। कहीं ना कहीं अभी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ने ये बात कही कि आप 5 काम गिना दीजिए कांग्रेस के प्रवक्ता से, तो मैं आपको एक तथ्य बताना चाहूंगा। आज से एक वर्ष पूर्व दिल्ली के शिक्षा मंत्री, डिप्टी सीएम हमारे माननीय मनीष सिसोदिया जी Uttarakhand दौरे पर आए। उन्होंने एक चुनौती दी, एक चैलेंज दिया। जब आपके मदन कौशिक जी जब मंत्री होते थे सरकार में और शासकीय प्रवक्ता की भूमिका में काम कर रहे थे, आपने खुला डिबेट पर उनको आमंत्रित किया और बोला भाई मुझे 5 काम गिना दीजिए। आपके मंत्री जी डिबेट छोड़कर भागे, वो आए नहीं। दूसरी बात, यदि आज बेरोजगारी की आप बात कर रहे हैं तो सर धरातल पे आके देखिए क्या स्थिति हो रही है। आज Uttarakhand धरना प्रदेश और आंदोलनकारियों का प्रदेश बन गया है। जो लोग शिक्षित हैं, जो योग्य हैं, जो MA BEd, जो बच्चे शिक्षित होकर आए हैं, जो कुशल हैं, वो लोग धरना इसलिए दे रहे हैं क्योंकि उनको रोजगार नहीं मिल रहा है। और जिन लोगों को, जिन्होंने प्री मेन पास कर लिया, वो नियुक्तियों के लिए हाई कोर्ट में आवेदन, वहां पे जाकर हाई कोर्ट में अपील कर रहे हैं। जो लोग बेरोजगार हैं वो भी आंदोलन कर रहे हैं, जो रोजगार हैं, जो रोजगार पर हैं, वो लोग चाहे रोडवेज के कर्मचारी हों, चाहे अतिथि शिक्षक हो, वो लोग भी अपना मानदेय बढ़ाने के लिए बात कर रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में बेरोजगार भी परेशान है और जो रोजगार पर है वो भी परेशान है। लेकिन इनका सरोकार ना तो Uttarakhand की जनता से है, ना Uttarakhand के हितों से कोई जुड़ा हुआ है।
तो देश के प्रधानमंत्री कौन सी उपलब्धि गिनवा रहे थे विशाल जी?
आज भारतीय जनता पार्टी अपना गणित,
आज आपने सुना नहीं, वो एक एक करके उपलब्धियां गिनवा रहे थे, सुना आपने? Uttarakhand को लेकर उनकी उपलब्धियां क्या हैं, वो एक एक करके उपलब्धियां गिनवा रहे थे, सुना नहीं आपने विशाल जी?
विशाल जी,
चावला जी,
विशाल जी का ऑडियो डिस्कनेक्ट हो गया, प्लीज कनेक्ट करिएगा। लेकिन एक बात मैं जिस विषय पर आना चाह रहा था, ऐसे हालात में चुनावी मौसम है अमरजीत जी, कोरोना भी बढ़ रहा है, फिर से तीसरी लहर आ रही है।
आवाज आ पा रही है मेरी सर? मेरी आवाज आ रही है सर?
मैं आ रहा हूं विशाल जी, लेकिन अमरजीत जी अब ये कंफर्म है ना कि हरीश रावत को लेकर कोई if but तो है नहीं?
जी।
दिल्ली से बकायदा आदेश 10 जनपद से जारी हुआ है, कर शपथ कर शपथ 10 जनपद, यही है ना कांग्रेस का फॉर्मूला। अब जो कुछ हुआ, चलिए उस पर मिट्टी डालिए, कितने गुट है, कौन है, क्या है, क्या नहीं, लेकिन मैं ये चाह रहा हूं कि यह पूरा का पूरा चुनाव मुद्दों के आधार पर चुनाव हो। क्या यह संभव है? अगर दूसरी तरफ से चुनौती दी जा रही है, दूसरी तरफ से यह कहा जा रहा है कि हमारे दावे ये, हमारे दावे वो, धरातल पर आप लोग जा रहे हैं तो मुद्दों के आधार पर चुनाव हो, क्या यह संभव है?
आज आपने धामी जी का शायद भाषण सुना होगा तो उसमें उन्होंने दो चार बातें कही। वो अपने प्रदेश की बात नहीं कर रहे, वो आज भी धारा 370, राम मंदिर, काशी, अगर आप देखो ये केवल इसी पैटर्न पे बात कर रहे हैं। और पिछले दिनों क्या हुआ, हरिद्वार की धर्म संसद में क्या हुआ, ये केवल ध्रुवीकरण की राजनीति करना चाह रहे हैं। ये स्पष्ट दिख रहा है, ये पैटर्न दिख रहा है, आप पैटर्न को देखिए आप, ये किसी जनहित के मुद्दों पे बात नहीं कर रहे हैं।
हम्म
कांग्रेस जनहित के मुद्दों पे बात कर रही है, कांग्रेस महंगाई की बात कर रही है, कांग्रेस बेरोजगारी की बात कर रही है, कांग्रेस स्वास्थ्य की बात कर रही है, इस पर ये बात नहीं कर रहे हैं। मैं फिर कह रहा हूं, आज की रैली ले लीजिए तो इनके पास मुद्दे केवल ये थे, धारा 370, जिससे कि Uttarakhand का कोई बहुत बड़ा सरोकार नहीं है, राम मंदिर, काशी विश्वनाथ मंदिर, केवल और केवल इन मुद्दों पे ये चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म
आज तो वो भी मालूम होगा कि कालीचरण जी को गिरफ्तार कर लिया गया छत्तीसगढ़ पुलिस द्वारा। इन्होंने क्या किया, अब तक एक गिरफ्तारी नहीं हुई, केवल एक दूसरे के प्रति तहरीरें और रिपोर्टें दी जा रही हैं, और किस प्रकार से पुलिस के सामने ठहाके लगाए जा रहे हैं और धरातल पे काम कुछ नहीं है।
हम्म
मैंने कहा केवल और केवल ध्रुवीकरण किस प्रकार से किया जाए, जनता को कैसे बरगलाया जाए, किस प्रकार से बांटा जाए। फिर बात वही है कि मुद्दों पर राजनीति नहीं, समाज को बांटने की राजनीति, ये भारतीय जनता पार्टी का एक सोच बन चुकी है। तो इस पर ये लोग काम कर रहे हैं। और हमारी बात जहां तक की मैंने आपसे पहले भी कहा, हम लोग मुद्दों की राजनीति कर रहे हैं। किस प्रकार से इन्होंने Uttarakhand को धरातल पर डालने का काम किया है, धरातल ही नहीं रसातल पर डालने का काम इन्होंने किया है भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने। आने वाले समय में देखिएगा इनकी पार्टी के आज भी बहुत से नेता, मैं आपको यकीन से कह सकता हूं और दावे से भी कहता हूं, कांग्रेस में हाथ जोड़कर यूं खड़े हैं, हमें आप अंदर ले लीजिए।
अच्छा,
और कांग्रेस ने अपने दरवाजे बंद किए हुए हैं कि हमें आयातित, हाँ बिल्कुल बंद किए हुए, मैं आपको कह रहा हूं बंद किए हुए हैं, ये नहीं छोड़ के चले गए।
बंद किए हुए हैं, इनके लिए बंद किए हुए हैं। ये तो आपको छोड़ के चले गए, ये आपके सगे नहीं हुए, ये आपके सगे नहीं हुए, इनके क्या सगे होंगे?
देखो मैं आपसे अब वही बात तो कह रहा हूं कि मैं तो आपसे खुद ही कह रहा हूं इस बात को, हमने अभी दरवाजे बंद किए हुए हैं। असल में वो लोग केवल वही हैं जिनको केवल सत्ता में रहना है। तो आज की तारीख में जो उनके यहाँ से आने को तैयार बैठे हैं उनको टिकट नहीं मिल रहा।
हाँ, हकीकत बताऊं अमरजीत जी, मैं बताता हूं हकीकत क्या है।
मैं बता रहा हूँ, आप सुन लीजिए, मैं बता रहा हूँ 20 से 25 टिकट भारतीय जनता पार्टी अपने विधायक, मैं बता रहा हूँ वो कांग्रेस की तरफ मुंह बाए खड़े हैं कि सरकार हमें ले लीजिए, हमें ले लीजिए, हमें ले लीजिए।
छोड़िए ना सर, वो उनको पढ़ाइए जो स्टूडियो में बैठकर जो है रिपोर्टिंग करते हैं। सुनिए, मैं आपको हकीकत बता रहा हूं, हकीकत बता रहा हूं, हकीकत बता रहा हूं अमरजीत जी, नोट करिए, काम आएगा आपके। हकीकत बता रहा हूं, जो आप कह रहे हैं ना इनको मैंने मना कर दिया, हमारे द्वार बंद हो गए, किसी को ले नहीं रहे, जिनको लिया उनकी हकीकत बता रहा हूं, जिनको लिया उनकी हकीकत बता रहा हूं।
नहीं
आपके पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व स्पीकर,
जी,
पूर्व कैबिनेट मंत्री, कांग्रेस के धुरंधर यशपाल आर्य जी बाजपुर से विधायक हैं। I am right? Bajpur में पिछले रविवार को, यानी जो रविवार बीता है, सैकड़ों लोग सड़कों पर उतरे, हजारों लोग। वो पता है कौन थे?
वो कौन थे आप जानते हैं अच्छी तरह।
मैं बता रहा हूं सर, मैं तो वहीं था, मैं आंखों देखी बता रहा हूं, मैं आंखों देखी बता रहा हूं सर।
मैं हाँ, अगर आप और हाँ, मैं बिल्कुल समझ गया, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप जी।
सुन तो लीजिए, आप समझ गए, मेरे को समझाने तो दीजिए। आप कैसे समझे जब मैं समझा ही नहीं पाया आपको। मेरा यह कहना है कि उनका विरोध जो है वहां की आवाम कर रही थी और नारे लग रहे थे यशपाल आर्य वापस जाओ, यशपाल आर्य वापस जाओ।
आवाम नहीं भाई, यही तिलक चावला जी नहीं, मैं
अब ये वो कौन लोग थे जो यशपाल आर्य वापस जाओ के नारे लगा रहे थे? कौन थे?
गड़बड़ यही है, गड़बड़ यही है। जो नारे लगा रहे थे वो उनके साथ भारतीय जनता पार्टी में चले गए थे। आज भारतीय जनता party उसको जिस तरह से वो मैं बता रहा हूं, मैं नाम नहीं ले रहा, आप समझ रहे हैं जिनकी बात मैं कर रहा हूं।
No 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 no, मैं नाम ले लेता हूं, मैं नाम ले, आप अमरजीत जी, मैं नाम लेता हूं ना, आप डर क्यों रहे नाम लेने से?
आज जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार से इनसे मैं बता रहा हूं ना, वो चाबी जिस प्रकार से घुमा रहे हैं, वो केवल चाबी घूम रही है, कोई जनता का विरोध नहीं है।
मैं नाम ले लेता हूं। वो चाबी जो घूम रही है ना, वो चाबी जो घूम रही है वो गाजीपुर बॉर्डर से घूम रही थी।
हाँ, वो चाबी घूम रही है, वो भारतीय जनता गाजी नहीं, गलत गलत, बिल्कुल गलत।
अब सुनिए मेरे से, जो चाबी घूम रही थी वो गाजीपुर बॉर्डर से घूम रही थी।
वो गाजीपुर से नहीं घूम रही थी, वो इनके मंत्री घुमा रहे थे, वो इन्हीं के मंत्री घुमा रहे थे।
वो किसान नेता अमरजीत जी, जिस किसान नेता के इशारे पर आप कह रहे हैं सब कुछ हो रहा था, वो बीजेपी का नहीं है।
गलत, बिल्कुल गलत, बिल्कुल मैं ये मानने योग्य बात ही नहीं है, मैं बिल्कुल मानता ही नहीं आपकी इस बात को।
चलिए आप मत मानिए, आप मत मानिए, मैंने तो वीडियो दिखाया, आपको चाहिए तो प्रमाण दे देता हूं आपको भी।
आप मैं मानता ही नहीं, हम मान ही नहीं सकते। कारण हमें हकीकत पता है किस ना, प्रमाण से दिख रहा है ना वो कौन लोग हैं, वो वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता थे जो कभी किसी जमाने में कांग्रेसी हुआ करते थे, वो उनके साथ वहां चले गए।
यशपाल आर्य वापस जाओ के नारे लग रहे थे।
आज वो वहां पर भारतीय जनता पार्टी के अंदर रह करके भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार चाबी घुमा रही है वो उनके इशारे पे
ओके ओके, सुशील त्यागी जी, सुशील त्यागी जी,
जी जी जी
ही वो
अब की बार 60 पार, लेकिन ये कह रहे हैं कि घर को छोड़ेंगे नहीं हम, हमारे पास तो कतार में लोग खड़े हुए हैं, नो एंट्री का बोर्ड लगा रखा है हमने तो। अब बताइए, इतने चौड़े हो रहे हैं यशपाल आर्य जी को पार्टी में शामिल करके, आपके पास तो ऐसे 10-10 कांग्रेसी हैं, इनको याद दिलाइए, सारे कांग्रेसी तो आपने ले लिए।
तिलक जी, कांग्रेस प्रवक्ता को सरिता आर्य की भी जरा चिट्ठी और उनका जो बयान है वो भी सुनवा दीजिए। तिलक जी, अभी कांग्रेस के प्रवक्ता जो कह रहे हैं ना कि
क्या सुन त्यागी जी रात को रात सुनिए सुनिए मेरी बात सुन लीजिए।
राम मंदिर का मुद्दा गिनवाते हैं, 370 हटाते हैं।
हाँ, ये मुद्दे गिनवा रहे हैं आप Uttarakhand विकास की बात नहीं करोगे, विकास समस्या यही है, विकास की बात आप समस्या त्यागी जी
अरे आपने कश्मीर में जो कलंकित काम किया था, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उसको हटाकर देश का अभिन्न राज्य बनाया।
समस्या यही है। नहीं, समस्या चुनाव Uttarakhand में है, चुनाव Uttarakhand में है, चुनाव Uttarakhand में है, चुनाव Uttarakhand में है,
हमको गर्व और फक्र है, भगवान श्री राम हमारे आराध्य हैं। भगवान श्री राम के मंदिर को गर्व से हर मंच पर कहना यह हमारे लिए गर्व
हो गया सुशील जी,
आप चुनाव
और स्वाभिमान
सुशील जी अब देखिए
Uttarakhand
की बात है।
राम मंदिर पे आप रुकेंगे
में है, चुनाव
उस धारा
नहीं,
Uttarakhand, गलत बात,
370 का कलंक जो आपने की सरकार ने लगाया
रोजगार पे सवाल पूछूंगा जवाब नहीं देंगे।
चुनाव आप गलत बात करते हो।
था आजादी के बाद, उसको हटाने का काम हमने किया।
आप मैं बता रहा हूं, आप विकास, चावला जी देखिए विकास गायब हो गया, जिस विकास में मुद्दा गया, विकास गायब हो गया।
आपने इस देश में जितने कुठाराघात किए, भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी की सरकार, उनको तो हम उनको गिनाए ना क्या?
कई बात बोल धारा 370 राम मंदिर की,
देश को
सुशील त्यागी जी,
मैं तो यही बता रहा हूँ।
आपकी सच्चाई ना बताए आपने क्या किया था?
आप बाजपुर की हकीकत बता दी,
आपको
आपने धारा
रुद्रपुर की बताऊं क्या?
शर्म आती है भगवान श्री राम के मंदिर की अगर हम बात करते हैं।
चावला जी मैं
सुशील त्यागी जी
इस आपके नेता तो आजकल हिंदुओं की परिभाषा गिनवाते घूमते हैं, कभी वो जनेऊ कहते हैं, कभी अपना गोत्र बताते हैं, और आप
क्लियर आपसे कह रहा हूँ, ये विकास गायब हो गया, अब विकास की बात नहीं हो गई ना विकास नहीं, आपकी
देखिए बाजपुर की, सुशील जी
सेकुलरता की बात करते हैं।
चावला जी समस्या इनकी यही है, सुन लीजिए
आज आपके नेता हिंदुओं की परिभाषा गिनाते फिरते हैं।
देखिए अब आप आ गए ना
यही
ना तो
असली फॉर्म में।
है भारतीय जनता पार्टी की सनातन
आप समस्या यही है,
सुशील जी मैं
संस्कृति के संवाहक
हम
आपकी पिच पर थोड़ा ना
हैं हम,
आपसे
खेलूंगा,
कि उनकी
नहीं,
मैं तो जनता की पिच पर
मजबूरी हो गई, वो अपना
हम आपसे सवाल,
खेलूंगा। एक सेकेंड, मैं
गोत्र बताते हैं मैं किस गोत्र
हमारे
कांग्रेसी थोड़ा ना हूं या आम आदमी पार्टी
का हूं।
त्यागी जी हमारा सवाल
कि
इसलिए अमरजीत जी,
विकास
आपके साथ मिलकर जो
आपके मुंह
था, विकास
कहूं कि
से अच्छी नहीं लगती है बातें।
हमारा सवाल
एक मिनट
बहुत हुआ, आपने हिंदुओं का
बेरोजगारी थी, महंगाई थी।
सुशील जी,
तिरस्कार बहुत किया इस देश में,
आप
सुशील जी, अमरजीत जी,
आपको माफ करने वाले नहीं है तिलक जी।
हाँ जी हाँ जी हो गया।
तिलक जी सुन लीजिए इनकी बात, ये विकास भूल गए आप, रोजगार भूल गए, ये आ गए राम मंदिर, ये आ गए वो धारा 370, विकास की बात नहीं कर रहे अभी।
एक अमरजीत जी एक सेकंड, मैं नहीं भूला, मैं नहीं भूला, मैंने कहा उनसे।
अरे हम विकास के भी संवाहक हैं और देश की सनातन संस्कृति के भी वाहक हैं।
अरे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, चिंता ना करो।
ये तभी तो देश के लोगों ने इतना बड़ा जनमत हमको दिया है।
ज्यादा से ज्यादा 2 महीने, ज्यादा से ज्यादा 2 महीने, 1.5 महीने में आपकी सरकार, ये जनता आपको बाहर का रास्ता दिखा रही है।
आप आजादी के बाद आप ही रहे, आपकी मिट्टी पलीत कर दी। आप देखते हैं आपकी कितने राज्यों में सरकारें थी।
सुशील जी, सुशील जी हो गया।
आप रोजगार के आंकड़े इस चैनल पर गिनवा रहे हैं। अमरजीत जी, छत्तीसगढ़ का आंकड़ा देखिए, अभी जो रोजगार के आंकड़े आए 7वें नंबर पर था छत्तीसगढ़।
आप अगर धीरे बोलेंगे मैं जवाब दूंगा। मुझे बताइए आपने कहां सरकार बनाई?
आप देखिए वहां
आप आप भूल गए Uttarakhand नंबर 1
सुशील जी हो गया?
अभी कभी अपने गिरेबान में झांकिए, क्या
था बेरोजगारी में,
सुशील जी,
हाल है पंजाब का।
Uttarakhand नंबर 1 है, सुनिए,
सुशील जी Uttarakhand आए,
आपको तारे दिखाई देंगे,
Uttarakhand नंबर 1 है बेरोजगारी में, भूल
Uttarakhand
बहुत स्थिति
गए।
आए,
खराब है कांग्रेस की।
24% बेरोजगारी,
370 छोड़ के Uttarakhand आए।
इसलिए दूसरों को भाषण देने से पूर्व आप अपनी स्थिति देखिए।
24% बेरोजगारी का आंकड़ा भूल गए आप, 24% आंकड़ा भूल गए बेरोजगारी का।
कांग्रेस का जो हर्ष है, आज हरीश रावत अपने को कहते हैं सबकी चाहत, और अभी धरने पर बैठे थे कि मुझको फ्री हैंड दीजिए।
हाँ तो क्या है, तो क्या आपकी तरह 3-3 मुख्यमंत्री बदल गए?
ये क्या है स्थिति?
नहीं, क्या आपने बताइए, आपने देश
जो जिसका केंद्रीय
अमरजीत जी,
पर जवाब नहीं दिया, आपने विकास पर जवाब नहीं दिया, आपने
नेतृत्व अपने नेता पर विश्वास न करता हो और
सुशील जी,
कहा कि जो उन्होंने काम गोद लिए उस पर जवाब नहीं दिया, आपके पास कोई जवाब नहीं है।
Uttarakhand की जनता उस पर क्या विश्वास करेगी भाई?
समस्या यही है,
सुशील जी मुद्दे पर आए।
मेरे पास सब कुछ जवाब है, लेकिन
नहीं
सुशील जी मैं ऑडियो
हम
है जवाब।
नीचे करूं,
अपना रिपोर्ट कार्ड भी देंगे,
आप जवाब
मैं ऑडियो नीचे करूं, एक मिनट अमरजीत जी, एक मिनट, मैं ऑडियो नीचे करूं।
सब कुछ देंगे, जनता को बताएंगे। और आप
सुशील जी मुद्दे पर आए,
जी तिलक जी,
मुद्दे पे नहीं आएंगे,
एक मिनट अमरजीत जी, एक सेकंड। सुशील जी अच्छा थोड़ा ना लगता है सर, अब मैंने उनको बाजपुर की कहानी सुना दी, मैं आपको रुद्रपुर की बैठ के कहानी सुनाऊं क्या? अच्छा नहीं लगेगा सर। मैंने आपके माननीय विधायक जी से पूछा रुद्रपुर में कि आपका सबसे बड़ा मुद्दा क्या रहेगा, उन्होंने बोला 370। मैंने कहा कि लोगों को रोजगार मिला, उन्होंने कहा भारत माता की जय। मैंने कहा आपने अपने विधानसभा क्षेत्र में क्या किया, बोले सीए ले आया। सर किस मुद्दों पर चुनाव लड़ रहे हैं? मैंने उनसे पूछा मुसलमानों का वोट चाहिए, बोले नहीं चाहिए।
यही स्थिति है। यही
यह कौन सा विकास है? मेरा यह कहना है सुशील जी,
अब देखिए तिलक जी, आप जो बात कर रहे हैं, क्या धारा 370 समाप्त की वह देश के भलाई के लिए नहीं थी क्या?
सर मुद्दे पे आए, मुद्दे पर आए। मैंने कब कहा कि धारा 370 को लेकर यह आपका एजेंडा था ना, मेरा एजेंडा रोजगार है।
चुनाव Uttarakhand में हो रहा है, आप कश्मीर की कहानी सुना रहे हो।
अब मैं अपने एजेंडे पर आऊं, मेरा एजेंडा बेरोजगारों को रोजगार दिलवाना है। अब मैं अपने एजेंडे पर आऊं, आपका एजेंडा होगा, आपके एजेंडे के साथ पूरा देश है। अगर 370 को लेकर आपने फैसला लिया तो किसने विरोध किया? जिन्होंने विरोध किया वो देश के गद्दार बन गए। मैं आपसे कह रहा हूं कि आप बेरोजगारों को रोजगार कब देंगे, यह मेरा एजेंडा है। News World India का एजेंडा है कि बेरोजगारों की आवाज इस मंच से उठाए, चाहे सत्ता में अमरजीत जी रहे, चाहे वो सुशील जी रहे। मैं ये कह रहा हूं कि मुद्दा बेरोजगारी बनकर चुनाव क्यों नहीं लड़ा जाता? आप करिए विकास, 370 हटाइए, कौन रोक रहा है? राम मंदिर बनाइए, कौन रोक रहा है आपको? आप करिए साहब, कौन रोक रहा है आपको? सर्जिकल स्ट्राइक करिए, लोगों के दुश्मनों के घर में जाके स्ट्राइक करिए, कौन रोक रहा? पूरा देश आपके साथ है। लेकिन बेरोजगारों को रोजगार कैसे देंगे, यह सवाल है। मैंने वो सवाल पूछा, उसका जवाब दीजिए सुशील जी प्लीज। अब मुद्दे पे आइए
देखिए तिलक जी, रोजगार के हमने बखूबी आंकड़े सदन में भी दिए। कांग्रेस के नेता ने कहा था कि अगर 3000 नियुक्तियों का मुझे पत्र दे दें तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा।
बस इतनी सी कर दी, आंकड़े सदन में दे दिए, इतनी सी कर दी।
तिलक जी,
हाँ तो छुड़वाओ, तो आंकड़े दो उनको,
सर, नाम और विभाग से
उन्होंने उनको आंकड़े
दो आंकड़े उनको,
मांग रहा हूं, नंबर के साथ, नाम के साथ,
दिए, प्रस्तुत किए और फिर भागे।
राजनीति छुड़वाइए उनकी।
विभाग अनुसार।
केवल आरोप लगाना।
आप मुझे दीजिए, इनको मत दीजिए।
आप
आप मुझ पर विश्वास करिए, आप नंबर दीजिए, विभाग के अनुसार नाम दीजिए। मैं यहां पर लाइव में फोन मिलाऊंगा, रैंडमली चेक करेंगे। मैं तो कह रहा हूं आप कांग्रेसियों को छोड़िए ना सर, मैं आपकी मुहिम के साथ हूं, आप मुझे नंबर उपलब्ध करवा दीजिए, मैं तो मांग रहा हूं कब से। मैंने तो मंत्रियों के इंटरव्यू किए, मंत्रियों को बोला।
आपके चैनल पे, आप ही के चैनल पर तिलक जी जो हाउस के आंकड़े थे वो आपके चैनल ने भी दिखाए और हमने सर्वाधिक रोजगार दिया।
सर मैं कौन से हाउस के आंकड़े मान लूं? 4 साल पहले कुछ और थे और इस साल कुछ और थे। हरक सिंह रावत जी कुछ और बोल रहे हैं, आपके पूर्व मंत्री कुछ और बोल रहे थे।
जी नहीं, अगर मनरेगा के रोजगार आंकड़ों को उसमें ऐड करेंगे तो वो
सर मनरेगा के आंकड़ों को आप
बहुत बढ़िया, बहुत
10,000
जोड़ेंगे तो दिक्कत हो
बढ़िया,
से भी ज्यादा जाएंगे,
जाएगी, फिर तो पकोड़े
बहुत
ऐसा नहीं है।
तलने वाला भी रोजगार है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
देखिए, सर्वाधिक रोजगार देने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। ये सब आंकड़े आपके पास है तिलक जी,
ओके, फाइनल कमेंट अमरजीत जी, वक्त खत्म हो गया, फाइनल कमेंट जल्दी से।
फाइनल कमेंट तिलक जी, आपने आज डिबेट करी, बहुत अच्छे मुद्दे पे करी, रोजगार के मुद्दे पे करी, प्रधानमंत्री जो बोल के गए, जो सवाल पूछे जाने चाहिए थे, लेकिन त्यागी जी ने एक भी मुद्दे की बात नहीं करी, विकास की जवाब नहीं दिया, बेरोजगारी पर जवाब नहीं दिया, महंगाई पर जवाब नहीं दिया ना।
आपको दिखाई नहीं देगा विकास भाई, अमरजीत जी आपको नहीं दिखाई देगा।
और जो आंकड़े आपने दिए वो समेंगे नहीं।
किया नहीं ना, अगर करते तो ये हालत ना होती।
विकास बड़ा हो गया 21 साल में, दिखाई नहीं दे रहा इनको।
असल में समस्या यही है आपकी
त्यागी जी
आपको तो जनता
त्यागी भाई,
दिखाई नहीं दे रहा,
बताएगी
सुनिए, हमें तो
मोतियाबिंद हो गया इनको, सियासी मोतियाबिंद, इनको दिखाई नहीं
क्या।
ना यही, हाँ ये, हाँ विकास बड़ा हो गया, जनता को दिखाई नहीं दे रहा।
दे रहा। विकास बड़ा हो गया, गांव लिए गोद जो है वो बड़े हो गए, इनको दिखाई नहीं दे रहा विकास। दिखाइए सर इनको विकास।
जी जी, इनको नहीं दिखाई देगा
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं,
Thank you.
Tilak ji.
नहीं दिखाई देगा नहीं सरकार।
नहीं दिखाई देगा इनको, सियासी मोतियाबिंद है, नहीं दिखाई देगा। Thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया त्यागी जी आपका भी, अमरजीत जी आपका भी, विशाल चौधरी भी हमारे साथ जुड़े थे आम आदमी पार्टी से, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन मुद्दे की बात यही है कि चुनाव क्या मुद्दे पर लड़ा जाएगा, क्या इन्हीं मुद्दों के आधार पर Uttarakhand की आवाम वोट करेगी? नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय Uttarakhand.